तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Current Affairs का एक और ट्रेंडिंग टॉपिक पढ़ने वाले हैं। टॉपिक का नाम है संयुक्त सैन्य अभ्यास यानी कि ज्वाइंट Military Exercise. और दोस्तों ज्वाइंट Military Exercise से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं हम सभी को डिस्कस करेंगे, बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हर एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे जाते हैं, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला हमारा क्वेश्चन है, भारत और किस देश की नौसेना के बीच में वरुण 2021 संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित किया गया है? तो देखिए दोस्तों, अपने देश भारत के बीच में और फ्रांस देश की नौसेना के बीच में वरुण 2021 संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया। और दोस्तों कोई भी सैन्य अभ्यास हो, आपको याद रखना है वहां से तीन फैक्ट कि वो जो सैन्य अभ्यास है वो किन किन देश के बीच में आयोजित किया गया, ठीक है। दूसरा, उस सैन्य अभ्यास का कौन सा वर्जन था, और तीसरा आपको याद रखना है कि वो सैन्य अभ्यास का आयोजन किस स्थान पर किया गया। इन तीन फैक्टों से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो पहला आपको याद रखना है कि जो वरुण 2021 संयुक्त सैन्य अभ्यास है इसका आयोजन किया गया है अपने देश भारत और फ्रांस देश की नौसेना के बीच में, ठीक है। दूसरा आपको याद रखना है कि इसका आयोजन कहां पर किया गया है, तो अरब सागर में इसका आयोजन किया गया है। और तीसरा आपको याद रखना है कि इसका कौन सा संस्करण था 2021 में, तो 19वां संस्करण था। और इसका आयोजन जो है अप्रैल 2021 में किया गया है, कहां पर, तो इसका आयोजन किया गया है अरब सागर में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, मित्र शक्ति संयुक्त सैन्य अभ्यास 2021 भारत और किस देश के बीच में आयोजित किया गया? दोस्तों मित्र शक्ति संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है ये अपने देश भारत और श्रीलंका के बीच में आयोजित किया गया है, ठीक है। और इसका 2021 में कौन सा संस्करण था, तो आठवां इसका संस्करण था, ठीक है। और इसका आयोजन कहां पर किया गया है, तो दोस्तों इसका आयोजन किया गया है श्रीलंका के अम्पारा स्थित कॉम्बैट ट्रेनिंग स्कूल में, ठीक है। उद्देश्य क्या है, तो दोनों देशों की सेनाओं के बीच करीबी संबंध को बढ़ाना तथा आतंकवाद रोधी अभियानों में बेहतर प्रक्रियाओं को साझा करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। भारत और श्रीलंका के बीच में होने वाला एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है और 2021 में इसका आठवां संस्करण आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में काजिंद संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच में आयोजित हुआ है? दोस्तों काजिंद संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है ये अपने देश भारत और कजाकिस्तान के बीच में आयोजित किया गया, ठीक है। और इसका आयोजन कहां पर किया गया, तो कजाकिस्तान के आयसा बीबी नामक स्थान पर इसका आयोजन किया गया। और 2021 में काजिंद संयुक्त सैन्य अभ्यास का ये पांचवा संस्करण था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। सैन्य अभ्यास खंजर 2021 जो है ये भारत और किस देश की थल सेना के बीच में आयोजित हुआ है? दोस्तों खंजर 2021 संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है ये अपने देश भारत और किर्गिस्तान के बीच में हुआ है और यह एक थल सेना अभ्यास है, ठीक है। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? तो किर्गिस्तान की राजधानी में इसका आयोजन किया गया। किर्गिस्तान की राजधानी क्या है? बिश्केक है, ठीक है। तो बिश्केक में इसका आयोजन किया गया। और इस साल इसका कौन सा संस्करण था? तो दोस्तों इस साल इसका आठवां संस्करण था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांतिर अग्रोसेना 2021 बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास किन देशों की सेना के बीच शुरू किया गया? दोस्तों शांतिर अग्रसेना 2021 एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है। इसका आयोजन जो है भारत, भूटान, श्रीलंका और बांग्लादेश इन चार देशों के बीच में शुरू किया गया है। ई ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। चलिए दोस्तों सारे इंपॉर्टेंट फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों बांग्लादेश के राष्ट्रपति बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी के उपलक्ष्य में शांतिर अग्रसेना 2021 का आयोजन किया गया और इसका आयोजन कहां पर किया गया? तो बांग्लादेश में इसका आयोजन किया गया, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? तो चारों देशों की सेनाओं के बीच रिश्तों को और अधिक मजबूत करना और सैन्य शक्ति का प्रदर्शन करना, आतंकवाद को खत्म करना, ताकि किसी भी हमले और युद्ध जैसी स्थिति से निपटा जा सके, ठीक है। और दोस्तों शांतिर अग्रसेना 2021 की थीम क्या थी? तो शांति अभियानों को मजबूत करना जो है ये शांतिर अग्रसेना 2021 की थीम थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच में पहला कोंकण शक्ति नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित हुआ है? तो दोस्तों हाल ही में भारत और यूके के बीच में यानी कि यूनाइटेड किंगडम के बीच में पहला कोंकण शक्ति नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित हुआ है। और दोस्तों यदि हम बात करें कि इस साल ये पहली बार हुआ है चूंकि, ठीक है, संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? कोंकण शक्ति है और ये यूनाइटेड किंगडम और भारत के बीच में पहली बार आयोजित हुआ है। तो इसका संस्करण कौन सा कहलाया? पहला कहलाया। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? मुंबई में। और आयोजन कब किया गया? तो अक्टूबर 2021 को इसका आयोजन किया गया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, अजय वॉरियर 2021 सैन्य अभ्यास किन दो देशों के बीच में आयोजित किया गया? दोस्तों अजय वॉरियर्स 2021 जो संयुक्त सैन्य अभ्यास है ये अपने देश भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में आयोजित किया गया है, ठीक है। और इसका आयोजन कब किया गया? तो अक्टूबर 2021 में इसका आयोजन किया गया। यदि हम बात करें आयोजन स्थल की, तो इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो उत्तराखंड का एक स्थान है चौबटिया, ठीक है। तो उत्तराखंड के चौबटिया में इसका आयोजन किया गया। और 2021 में अजय वॉरियर्स का कौन सा संस्करण था? तो 2021 में अजय वॉरियर का छठवां संस्करण था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जिमेक्स 2021 युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच में आयोजित हुआ है? दोस्तों जिमेक्स 2021 जो युद्ध अभ्यास है ये अपने देश भारत और जापान में किया गया, ठीक है। यहाँ पर जिमेक्स नाम से आप जैसे निकाल सकते हैं कि ये भारत और जापान के बीच में आयोजित किया गया। और दोस्तों इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो अरब सागर में। कहाँ पर? अरब सागर में इसका आयोजन किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। सिम्बेक्स अभ्यास 2021 भारत और किस देश के बीच में आयोजित हुआ है? दोस्तों सिम्बेक्स से भी आप आंसर निकाल सकते हैं। तो ये जो सिम्बेक्स अभ्यास 2021 है, इसका आयोजन किया गया है अपने देश भारत और सिंगापुर के बीच में, ठीक है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये भारत और सिंगापुर के बीच में होने वाला एक समुद्री सैन्य अभ्यास है, ठीक है। और 2021 में इसका 28वां संस्करण आयोजित हुआ है। और इसका आयोजन कहां पर किया गया? तो दक्षिणी चीन सागर में, ठीक है, दक्षिणी चीन सागर में इसका आयोजन किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। ओस इंडेक्स अभ्यास भारत और किस देश के बीच में आयोजित किया गया? दोस्तों ओस इंडेक्स, यहां से भी आप आंसर निकाल सकते हैं। तो ओस इंडेक्स जो है इसका आयोजन किया गया है अपने देश भारत, और ओस इंडेक्स के में जो ओस शब्द लिखा है तो यहां से हम पकड़ लेंगे ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये आयोजित किया गया है, ठीक है। और दोस्तों ये भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में होने वाला द्विवार्षिक अभ्यास है, यानी कि दो साल में एक बार इसका आयोजन किया जाता है, ठीक है। और इस साल इसका कौन सा संस्करण था? तो चौथा संस्करण था। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में इसका आयोजन किया गया है। सारे फैक्ट जो मैं बताता हूं उन फैक्टों से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, ठीक है। तो सभी को आप याद रखें और चाहें तो नोट डाउन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं। हाल ही में भारत और किस देश के मध्य में इक्वेरियन अभ्यास आयोजित हुआ है? दोस्तों अपने देश भारत, ठीक है, अपने देश भारत और मालदीव के बीच बीच में इक्वेरियन अभ्यास का आयोजन किया गया। चलिए फैक्टों की यदि हम बात कर लें दोस्तों, भारत और मालदीव के मध्य में इक्वेरियन अभ्यास का जो आयोजन है ये 6 से 19 दिसंबर तक चलेगा। और इक्वेरियन अभ्यास 2021 में कौन सा वर्जन था, कौन सा संस्करण था? तो ग्यारहवां था, ठीक है। आयोजन स्थल की यदि हम बात करें तो मालदीव के कड़धू द्वीप पर इसका आयोजन किया गया और पहली बार इक्वेरियन अभ्यास का आयोजन जो है 2008 में किया गया था। नेक्स्ट वन की हम बात करें यदि दोस्तों, तो भारत और रूस की तीनों सेनाओं के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र 2021 कहां आयोजित हुआ है? दोस्तों जो संयुक्त सैन्य अभ्यास है इंद्र, ठीक है, इसका आयोजन होता है भारत और रूस की तीनों सेनाओं के बीच में, ठीक है। तो पूछा गया है कि इसका आयोजन कहां पर किया गया, यदि आंसर पता है तो लगाएं आंसर। दोस्तों इसका आयोजन किया गया है वोल्गोग्राड में। कहां पर? वोल्गोग्राड में इसका आयोजन किया गया। चलिए सभी फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों 1 से 13 अगस्त 2021 के मध्य में भारत और रूस की तीनों सेनाओं के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र 2021 का बारहवां संस्करण, याद रखना कौन सा, बारहवां संस्करण रूस के वोल्गोग्राड क्षेत्र में आयोजित किया गया। और इस सैन्य अभ्यास का, में का उद्देश्य क्या है? तो दोनों देशों की सशस्त्र बलों के बीच में सहयोग को और अधिक मजबूत करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। चलिए नेक्स्ट वन की बात करें, डेजर्ट फ्लैग सिक्स अभ्यास की मेजबानी किस देश ने की है? दोस्तों डेजर्ट फ्लैग सिक्स अभ्यास जो है इसकी मेजबानी की है यूएई, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात देश ने। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों और फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं।
डेजर्ट सिक्स एक बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, ठीक है, और यूएई के अल दाफरा एयरबेस पर इसका आयोजन किया गया और 3 से 27 मार्च तक इसका आयोजन किया गया, ठीक है। इस अभ्यास में भारत, फ्रांस, अमेरिका सहित 10 देश, देशों की वायुसेना ने हिस्सा लिया है। ध्यान रखना है, इसमें भारत ने भी हिस्सा लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेजर्ट नाइट 21 द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास का आयोजन कहां पर किया गया? हम बात कर रहे हैं डेजर्ट नाइट 21 की, तो इसका आयोजन किया गया है राजस्थान के जोधपुर में। चलिए इसके हम सारे फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों डेजर्ट नाइट 21 भारत और फ्रांस की वायुसेना के बीच में होने वाला द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास है। इसका आयोजन कहां पर किया गया? तो जोधपुर हवाई अड्डे पर, और 20 से 24 जनवरी तक इसका आयोजन किया गया। अब दोस्तों भारत और फ्रांस के बीच में होने वाले महत्वपूर्ण सैन्य अभ्यास की हम बात कर लेते हैं। तो वरुण जो है ये भारत और फ्रांस के बीच में होने वाला एक नौसैनिक युद्धाभ्यास है, और गरुड़ जो है ये भारत और फ्रांस के बीच में होने वाला एक वायुसेना अभ्यास है, और जो शक्ति है ये जो है ये भारत और फ्रांस के बीच में होने वाला एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। चलिए नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं। वज्र प्रहार संयुक्त सैन्य अभ्यास किन दो देशों की सेना के बीच में आयोजित हुआ है? दोस्तों वज्र प्रहार संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है ये आयोजित हुआ है अपने देश भारत और अमेरिका के बीच में, ठीक है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और यदि हम बात करें वज्र प्रहार 2021 में, तो 2021 में इस सैन्य अभ्यास का कौन सा वर्जन था? तो 2021 में इसका ग्यारहवां वर्जन था, और इसका जो आयोजन स्थल है वो क्या है? बकलोह है, राजस्थान सॉरी हिमाचल प्रदेश के बकलोह में इसका आयोजन किया गया, याद रखना है आपको। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त सैन्य अभ्यास योद्धा अभ्यास 2021 किन दो देशों के बीच में आयोजित हुआ है? दोस्तों योद्धा अभ्यास, संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? योद्धा अभ्यास, और इसका आयोजन किया गया है अपने देश भारत और अमेरिका के बीच में। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और 2021 में युद्ध अभ्यास का कौन सा संस्करण था? तो सोलहवां संस्करण था। इसका आयोजन कहां पर किया गया है? राजस्थान में इसका आयोजन किया गया है, और 8 से 21 फरवरी तक इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, नवंबर 2021 के मध्य त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास सिटमैक्स 2021 कहां आयोजित हुआ है? दोस्तों सिटमैक्स 2021 जो है ये त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास है और इसका आयोजन जो है अंडमान सागर में हुआ है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और ये त्रिपक्षीय अभ्यास है तो इसका आयोजन किस किस देश के बीच में होता है? भारत, ठीक है, दूसरा सिंगापुर और थाईलैंड के बीच में इसका आयोजन होता है। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? अंडमान सागर में इसका आयोजन किया गया। और 2021 में इसका कौन सा वर्जन था? तो 2021 में इसका तीसरा वर्जन था। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों, भारत हाल ही में भारत थाईलैंड समन्वित गश्ती अभ्यास का बत्तीसवां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? दोस्तों भारत थाईलैंड समन्वित गश्ती अभ्यास जो है इसका बत्तीसवां संस्करण आयोजित हुआ है हिंद महासागर में। कहाँ पर? हिंद महासागर में इसका आयोजन किया गया। चलिए और फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों 12 से 14 नवंबर 2021 के मध्य में भारतीय नौसेना और रॉयल थाई सेना के बीच में भारत थाईलैंड समन्वित गश्ती अभ्यास का बत्तीसवां संस्करण जो है इसका आयोजन किया गया है हिंद महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांति मिशन 2021 सैन्य अभ्यास कितने देशों के बीच में आयोजित किया जाता है? दोस्तों शांति मिशन जो सैन्य अभ्यास है ये आठ देशों के बीच में आयोजित किया जाता है। चलिए इसके हम सारे फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों शांति मिशन 2021 सैन्य अभ्यास जो है इसमें आठ देशों ने भाग लिया है। China, Russia, Kazakhstan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Pakistan और उज्बेकिस्तान। ठीक है, सभी में तान तान आ रहा है और इसमें अपने देश भारत ने भी भारत ने भी भाग लिया है। और 2021 में इसका कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? चौदहवां। और इसका आयोजन स्थल कौन सा है? तो रूस के ओरेनबर्ग ओब्लास्ट शहर में इसका आयोजन किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की, और दोस्तों मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि 2021 के जितने भी टॉपिक हैं, ठीक है, जितने भी ट्रेंडिंग टॉपिक हैं जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं सभी को हमने कवर किया है। और टॉपिक वाइज Current Affairs 2021 नाम से हमने प्लेलिस्ट भी बना दी है। और यदि आप सारे टॉपिक देखना चाहें तो हमारी प्लेलिस्ट को जरूर विजिट करें। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिलेगी या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, जायद तलवार 2021 सैन्य अभ्यास भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच में कहां पर आयोजित किया गया? तो सबसे पहले तो यही याद रख लो कि जो जायद तलवार संयुक्त सैन्य अभ्यास है ये अपने देश भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच में आयोजित किया जाता है। ठीक है, और इसके बाद में इसका जो आयोजन है कहां पर किया गया? तो संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी में इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, भारत और किस देश के बीच में सूर्यकिरण 2021 संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया? तो देखो दोस्तों, भारत और नेपाल के बीच में, ठीक है, भारत और नेपाल के बीच में सूर्यकिरण संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया। और आयोजन कहां पर किया गया है दोस्तों? उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में। कहां पर? उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और सऊदी अरब के बीच में कौन सा पहला संयुक्त नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया गया? तो देखो दोस्तों, इससे पहले भारत और सऊदी अरब की नौसेना के बीच में कोई भी अभ्यास नहीं हुआ था। ठीक है, पहली बार हो रहा है भारत और सऊदी अरब के बीच में नौसैनिक अभ्यास। उस नौसैनिक अभ्यास का नाम क्या है? अल मोहद अल इंदी हिंदी अभ्यास। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पासेक्स सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच में आयोजित हुआ है? दोस्तों पासेक्स सैन्य अभ्यास जो है ये अपने देश भारत और बहरीन के बीच में आयोजित हुआ है।
डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया दोस्तों? पारस की खाड़ी में। कहाँ पर? पारस की खाड़ी में इसका आयोजन किया गया। दोस्तों 2000 में एक हुए, 2021 में हुए 23 सैन्य अभ्यास को हमने डिस्कस किया है और बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस किया है। जो फैक्ट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं उन सभी फैक्टों को हमने डिस्कस किया है। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम अपने प्रीवियस वीडियो से पूछते हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने ब्रांड एम्बेसडर को डिस्कस किया था और वहीं से हमने इस क्वेश्चन को ऐड किया है। क्वेश्चन पूछा गया है मोबाइल प्रीमियर लीग यानी कि एमपीएल का नया ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है। और यदि आप ब्रांड एम्बेसडर का वीडियो देखना चाहें तो टॉपिक वाइज प्लेलिस्ट में जाकर आप ये वीडियो देख सकते हैं। हमने 18 ब्रांड और उनके ब्रांड एम्बेसडर को बिल्कुल डिटेल में डिस्कस किया है। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो आपको कैसा लगा ईमानदारी से कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में, भाई बहनों के साथ में, आपके मोबाइल के व्हाट्सअप या फिर टेलीग्राम पर स्टडी से रिलेटेड जितने भी ग्रुप हों सभी ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर करें। न्यू स्टूडेंट से यही कहूंगा भैया, यदि इसी प्रकार के टॉपिक वाइज वीडियो देखना चाहते हैं और सरल और आसान भाषा में और बिल्कुल डिटेल में यदि आप पढ़ना चाहते हैं Current Affairs को, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि जब भी मैं कोई नया और इसी प्रकार का इंपॉर्टेंट वीडियो डालूं तो उसको आप मिस ना कर पाएं, सबसे पहले वीडियो देख पाएं। और इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कर लें। हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड कर दिए हैं, तो प्लेलिस्ट की लिंक आपको आई बटन में मिलेगी या फिर दोस्तों डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी, या फिर मेरे दोस्तों अभी स्क्रीन पर तीन वेरी यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। थैंक यू दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।